Welcome back my dear viewers, तो आज के इस वीडियो में एक नए टम को हम सीखने जा रहे हैं जिसका नाम है goods Businessman आखिर अपने business में किन-किन चीजों को goods बोलता है, समान बोलता है, किन को अपना asset बोलता है, ज़रा समझाईए सर तो आईए सीखते हैं देखें, तीन बाते हैं जिनने आप सीखने के बाद आप आप असानी से बता सकते हो कि यह मेरा goods है और यह मेरा asset है सबसे पहली बात, हर वो चीज जो कि कोई भी business या फिर businessman बाहर से खरीद के लाता हो, purchase करके लाता हो, या फिर manufacture करता हो, उसे वो अपना goods बोलेगा दूसरी बात, हर वो चीज जो कि वो customer को sell करता हो, बेचता हो, वो उसका goods है और तीसरी बात, जो वो goods purchase करता था और sell करता था, उसी का कुछ part अगर बच गया go down में, तो उन बचे हुए goods को, stock को भी वो क्या बोलता है, goods बोलता है इन तीनों चीज को वो एक साथ goods identify करता है, अब देखो मैं बहुत सारे examples लेता हूँ, suppose कि मैं एक marker seller हूँ, ठीक है, तो मैं कही न कहीं manufacturer से इस marker को खरीद के लाता हूँ, या फिर raw material लेके खुद ही बनाता हूँ, तो ये marker मेरे लिए क्या है, goods है, क्योंकि मैंने इसे क्या क्य पर्चेश किया, अब इसी marker को मैं customer को बेजता हूँ, तो ये मेरा marker क्या है, goods है, अब कुछ marker मेरे दुकान में पढ़ा रहता है, तो ये भी क्या है, मेरा goods है, तो आप goods में as a whole, हर वो तीन चीज को identify करोगे, जिसको कोई भी seller या फिर business man खरीदता हो, बेजता हो, और stock में र ही से खरीद के लाता हूँ, तो ये bike मेरे लिए goods है, इस bike को मैं customers को sell करता हूँ, तो ये bike मेरे लिए goods है, मेरे go down में कुछ bike पड़े हुए है, जो कि अभी BK नहीं है, unsold है, तो ये भी मेरे लिए goods है, आप मेरे से bike खरीद के जाते हो, मोहन मेरे से bike खरीद के जाता है, तो म वोहन के लिए वो बाइक एसेट है समझ गें लेकिन मेरे लिए क्या है तो मेरे लिए वो गुड्स है तो नट सेल आप यही समझो कि हर वो चीज बिजनेस में जिने खरीदा जाए बेचा जाए स्टॉक में रखा जाए वो उसका गुड्स होगा जड़ा और जड़ा बोर्ट में दूसरी बात that are sell और resell इन दे बिजनेस जिसको sell और resell करता हो बिजनेस में और तीसरी बात that are part of stock or inventory in the business वो इस स्टॉक का पाथ हो तो वो सारे चीज क्या हो गया गुड्स हो गया आपके लिए टेबल बेंच क्या है, एसेट्स है, जिसको आप बार बार यूज करोगे फरनीचर है, लेकिन मैं तो दुकानदार हूँ, फरनीचर सेलर हूँ, मैं तो इसे गुड्स की तरह देखता हूँ, तो this is all about goods, thank you so much my dear instrument, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में.